हेलो एंड welcome, मेरा नाम है मनोज और आप देख रहे हैं वाईटी मनोज कुमार। फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे Marcos Commando के बारे में। यहाँ फ्रेंड्स आप बिल्कुल सही और सही सुन रहे हो। फ्रेंड्स, जानकारी के लिए मैं बता दूं, वाईटी मनोज कुमार की न्यू अपडेट के तहत जो आज हम बात करेंगे बेसिकली डिफेंस के ऊपर आज हम बात करेंगे। साथ ही साथ ये भी बता दूं फ्रेंड्स, जितने भी न्यू व्यूअर्स है फर्स्ट टाइम हमारे चैनल में विजिट कर रहे हैं, about YT Manoj Kumar में आप डिस्क्रिप्शन में और अबाउट में जाकर चेक कर सकते हैं। Daily update, daily defence news के तहत हम बात करते हैं। साथ ही साथ कोशिश करते हैं डेली बेसिस में न्यू अपडेट, न्यू काम के खबरें आप लोगों के साथ शेयर करें। साथ ही साथ जितना ज़्यादा नॉलेज है, कुछ सीखने की चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करें। आप लोग तो काफ़ी सारा एंटरटेनमेंट देख सकते हो, मतलब देख रहे हो काफ़ी सारे प्लेटफॉर्म में, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में कुछ कॉमेडीज़ भी देख रहे हैं, कुछ मूवी वगैरह भी देख रहे हो। But if you want to learn something new तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो कुछ न्यू चीज़ जानने के लिए डेली बेसिस में। तो फ्रेंड्स, आप सबको यही रिक्वेस्ट है, आप न्यू व्यूअर्स हो तो आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ आप आपकी सुचिंतित मतामत कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे Marcos commando G twenty summit N S G के बारे में। जानिए श्रीनगर जी ट्वेंटी समिट में सुरक्षा में तैनात देश की सबसे बड़े कमांड फोर्स के बारे में आज हम बात करेंगे, जो कि Marcos Commando है और NSG कमांड है। उसके बारे में आज हम सारा डिटेल बात करेंगे। आखिरकार Marcos कमांड कैसे बनते हैं, NSG कमांड कैसे बनते हैं, इनका चुनाव कैसा होता है, कैसे ये भारतीय सेना में जाते हैं, स्पेशल फोर्स में जाते हैं, फिर NSG में जाते हैं, उसके बाद इंडियन Navy की Marcos कमांड जो कि सबसे ज़्यादा खतरनाक कमांड माना जाता है हमारे देश की, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, वो सारा डिटेल आज की इस टॉपिक के ऊपर चर्चा करेंगे। रिक्वेस्ट करूँगा वीडियो को टिल एंड तक देखिए, ताकि आपकी जो चीज़ों को आप समझ सके, सीख सके और साथ ही साथ दूसरों के साथ इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, देर ना करके वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा था, आज की इस टॉपिक में हम फर्स्ट टाइम बात करेंगे Marcos Commando जी ट्वेंटी समेत साथ ही साथ NSG Commando के बारे में। तो देरी ना करके वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले मैं आपको बता दूं Marcos Commando क्या होते हैं, कैसे काम करते हैं और अपने आप को वो स्ट्रॉन्ग कैसे बनाते हैं, चाहे वो ट्रेनिंग के समय हो, चाहे वो जब की समय हो, चाहे उससे बाद आगे जितने भी ट्रेनिंग होता है, कहीं ना कहीं Marcos और NSG Commando हमेशा एक विषम परिस्थिति में गुजरते हैं। साथ ही साथ उनका जो will power है वो हमेशा कहीं ना कहीं देखा जाता है जितने भी कमांडोज है। Same as it is NSG में भी है। अब मानिए फ्रेंड्स कि Indian Army में आप ज्वाइन किए हो, Navy में ज्वाइन किए हो, Navy में कुछ समय काम करने के बाद, यदि Marcos कमांड की बात करूँ, Navy में कुछ समय बाद काम करने के बाद वहाँ से जिनका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है हर एक क्षेत्र में, उन लोगों को चुना जाता है Marcos Commando के लिए। जैसे आपको पता है CRPF में कोरबा, हमारी जो Cobra है, Cobra बैटालियन है, जो जंगल वॉरियर जिनको बताते हैं, तो वो ऐसे नहीं चुना जाते। CRPF पहले वो काम करते हैं, उसके बाद उनके परफॉर्मेंस को देखकर Cobra कमांडोज में ऐड किया जाता है। वो भी उस विषम परिस्थिति में जंगल में उनको ट्रेनिंग दिया जाता है। उसी हिसाब से इंडियन Navy से चुनिंदे जवान जो है वो Marcos में जाते हैं। वही NSG के लिए मैं आपको बता दूँ, आर्मी में ज्वाइन होते हैं कुछ लोग जो है स्पेशल फोर्सेज से भी NSG को प्रमोट किया जाते हैं। तो वो सारे चीज़ को आज हम बात करेंगे ताकि आपकी जो भी डाउट्स है वो वन बाय वन इस चीज़ के ऊपर क्लियर होता जाए। तो पहले हम बात करेंगे श्रीनगर में इस समय जी ट्वेंटी टूरिज्म समिट चल रहा है। तो यहाँ पर 20 देशों की महामान आने वाले हैं, यदि मैं बात करूँ मतलब मेहमान यहाँ पर आने वाले हैं, तो इसमें उनकी सिक्योरिटी का जिम्मा देश की बेहतर commando टीम को दी गई है। क्योंकि फ्रेंड देखिए यहाँ पे दो सवाल है, क्यों दिया गया है आपको पता है। जम्मू कश्मीर जो एक देश जो है हमारी भारत की, यदि आप स्टेट बता सकते हो, कहीं ना कहीं जम्मू कश्मीर में हमेशा टेररिज्म अटैक्स होता है, उस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये डिसीजन लिया है। वहाँ पर यहाँ पर आप बात कर सकते हैं, ये हमारे देश की सवाल है। यहाँ पर हमारे देश को छोड़ के अगले बीस देश से भी मेहमान आ रहे हैं, बड़े बड़े लोग आ रहे हैं, तो उनके सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर इस चीज़ को अपडेट किया गया है। तो यहाँ पर बेहतरीन commando टीम दिया गई है। यदि मैं बात करूँ यहाँ पर नेशनल सिक्योरिटी गार्ड यानी कि NSG और Marcos Commando की यहाँ पर भूमिका ग्रहण करेंगे। यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स यहाँ पर इस गाइडेंस में तीन लेयर की सुरक्षा तैयारी की गई है, ठीक है। पहले हम बात करेंगे Marcos कमांड फोर्स की। इन्हें भारत की Navy सील्स कहा जाता है, ठीक है। इन्हें भारतीय नौसेना के लिए तैयार किया जाता है, लेकिन ये ज़मीन और आसमान में कहीं भी दुश्मन से लड़ सकते हैं। यदि मैं बात करूँ ये दुश्मन को लोहा लेने के लिए तैयार और ट्रेंड किया जाता है। यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स Marcos की ट्रेनिंग अमेरिका Navy सील्स के तरह ही होती है। तो यहाँ पर Marcos फोर्स में यदि मैं बात करूँ फिलहाल बारह सौ commando है। यह फांसी यदि मैं बात करूँ उन्नीस सौ सतासी में बनाए गए थे। इन्हें दुनिया की सभी आधुनिक हथियार चलाने की ट्रेनिंग दिया जाता है, क्योंकि कोई भी विषम परिस्थिति में ये अपने आप को प्रूव कर सके और हमारे देश को रक्षा कर सके, साथ ही साथ Indian Navy के लिए बहुत ही बड़ा काम कर सके। Marcos कमांड टीम के पास बेहतरीन स्नाइपर होते हैं, जो कि दूर से ही दुश्मन को माथे की बीचों बीच गिल मार सकते हैं, यानी कि वहाँ पर निशाना साध सकते हैं। ये कई तरह की असॉल्ट राइफल चलाने में माहिर होते हैं। इन्हें मगरमच्छ और दिल वाला फौज भी बताया जाता है, मतलब कहा जाता है। Marcos Commando ने देश में कई बड़े मिशन किए हैं, जैसे यदि मैं बात करूँ यहाँ पर ऑपरेशन कैकट्स, उस हिसाब से आप देख सकते हैं कि Marcos Commando यहाँ पर क्या क्या किए हैं, कितने ऑपरेशन को अंजाम दिए हैं, ठीक है। तो ककट्स यहाँ पर एक आ रहा है update, operation Kikates, operation Leech, operation Pawan, उसके बाद कारगिल युद्ध, ऑपरेशन लोक टेरामेट्स, ऑपरेशन साइक्लोन, उसके बाद कश्मीर में लगातार आतंकी धारा को मिशन में तैनात किया गया है, यदि आप इस इमेज में देख सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स कश्मीरी एक ऐसा चीज़ है, वहाँ पर एवरी ईयर्स एवरी मंथ आप बता सकते हैं देश और विदेश से काफ़ी लोग घूमने आते हैं, टूरिज्म आते हैं, उसके साथ साथ इस चीज़ों को कहीं ना कहीं बढ़ावा दिया गया है। यहाँ पर और एक अपडेट आ रहा है फ्रेंड्स, इनके ट्रिगर के लिए इन्हें इन जवानों को चुना जाता है, ठीक है। इनकी ट्रेनिंग के लिए इन जवानों को चुना जाता है जो अपने शुरुआती बीस साल की उम्र में होते हैं। यानी कि मैं बता दूं फ्रेंड्स, यहाँ पर Marcos Commando और NSG Commando के लिए काफ़ी चुनिंदा यंग युवा कैडेट को ही जो है टीम पे शामिल किया जाता है, जो कि अपनी शुरुआत में बीस साल की उम्र में होते हैं। इनके ट्रेनिंग सिर्फ समुद्र में नहीं होते, इसके अलावा राजस्थान, उसके बाद तवांग, उसके बाद सोमार्क और मिजोरम में भी होते हैं। अलग अलग जगह पर अलग अलग तरह की ट्रेनिंग किया जाता है। और मैं बता दूं, Marcos और NSG Commando को कई बार यूएस की Commando के साथ भी आप देख सकते हो वहाँ पर ट्रेनिंग है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि यूएस की काफ़ी सारे कमांड जो है भारत में आकर ट्रेनिंग करते हैं। उसी हिसाब से भारत की Navy और भारत की Air-Force और भारत की यदि मैं आर्मी की बात करूँ, Indian Army की काफ़ी सारे जवान सोल्जर जो है वो यूएस में भी जाकर ट्रेनिंग करते हैं। उनके सिस्टमेटिक, उनके वेपन सिस्टम के बारे में जानते हैं और विकट से विकट परिस्थिति में अपने आप को कैसे बचा सकते हैं उसके बारे में वो ट्रेनिंग करते हैं। तो इसी हिसाब से यहाँ पर अलग अलग जगह पर अलग अलग तरह की ट्रेनिंग किया जाते हैं Marcos और NSG Commando फ्रेंड्स। यदि फ्रेंड्स मैं यहाँ पर बात करूँ कि जो जवान Marcos बनना चाहते हैं पहले उसे तीन दिन की फिजिकल और रिटन में जो है उनकी परीक्षण किया जाता है। उस परीक्षण में वो पास होने के बाद आगे ही वो बढ़ सकते हैं। अभी to test has be given eighty percent jawans, ठीक है। तो आप मान लीजिए एक सौ, मतलब सपोज दस, कोई भी आप अंक ले लीजिए, कोई भी नंबर ले लीजिए, जब सपोज पचास जवान Marcos के लिए गए हैं उसमें अस्सी फीसदी जो है वो डिस्क्वालीफाई हो जाता है, बीस परसेंट। अब मानिए पचास गए हैं तो तीस से चालीस आपका खट जाएंगे, दस चुनिंदा रहेंगे जो डटे रहेंगे वो भी Marcos कमांड बन सकते हैं। अस्सी फीसदी जवान जो कि यहाँ से बाहर हो जाते हैं, निकल जाते हैं। इसके बाद शुरुआती में यदि शुरू होता है यहाँ पर नर्क का हफ्ता, हेल्थ एंड वीक, जिसमें अध्ययन, यदि मैं बात करूँ अध्ययन और खतरनाक ट्रेनिंग होते हैं। शुरुआत में कई दिनों तक जवानों को सैन्य नहीं दिया जाता है, सोने नहीं दिया जाता है। कम से कम यदि मैं बात करूँ चौबीस घंटे में चार घंटा सोने को मिलता है, बाकी बीस घंटा ये लोग ट्रेनिंग करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, you can imagine जहाँ पर आम आदमी सात से आठ घंटा सोता है, वहीं पर ये जवान चार घंटा सो के बीस घंटा ट्रेनिंग करते हैं। अब बाकी Commando फोर्स के बारे में भी आज हम जानने की कोशिश करते हैं। उसके बाद आता है देश की सबसे बड़ा कमांड NSG Commando Force की। जब भी देश में बड़े बड़े आतंकी हमले हुए, चाहे वो छब्बीस ग्यारह हो या फिर वो अक्षरधाम मंदिर के हमले हो, यदि मैं बात करूँ NSG ने ही आतंकियों को ढेर कर दिया है। NSG यानी राष्ट्रीय सुरक्षा guard, national security guard, national security force है। इस फोर्स की शुरुआत उन्नीस सौ चौरासी में बनाया गया था। यदि मैं बात करूँ फिलहाल इसमें दस हज़ार सक्रिय Commando है। इसमें देश की किसी भी सैन्य और अर्धसैनिक बल पर अपडेट किया जाता है। यह बल या पुलिस से जवान से जवान शामिल होते हैं, लेकिन इनका ट्रेनिंग चौदह महीने की होते हैं। यह गृह मंत्रालय के तहत काम करते हैं। यदि मैं बात करूँ ये वेपन सिक्योरिटी, उसके साथ साथ हाईजैकिंग, रॉकेट बम का पता लगाने जैसे अन्य काम के भी इन लोगों को तैनात किया जाता है फ्रेंड्स। ठीक है, तो इसी हिसाब से आपको ध्यान देना पड़ेगा कि NSG कमांड जो कि अपने आप में सबसे बड़ी बात है फ्रेंड्स। उसके बाद हम बात करेंगे स्पेशल फोर्स Para SF के बारे में। देखिए Para SF के जवान जो कि डोगरा रेजिमेंट की घातक टुकड़ियों के साथ मिलकर पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक की थी। इन्हें यदि मैं बात करूं पैराशूट Commando भी कहते हैं। इन Commando फोर्स की उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पाकिस्तान युद्ध के समय बनाया गया था। इनका ट्रेनिंग नौ महीने की होती है, जिसमें पैंसठ किलो वजन के साथ कई किलोमीटर इनको दौड़ने में शामिल किया जाता है। यदि मैं बात करूं जो कि कैडेट के पास होता है उसे मैरून ट्रॉफी मिलता है। यदि मैं बात करूं तीस से पैंतीस हज़ार की ऊंचाई के छलांग लगाने के भी प्रक्रिया इन लोगों को सिखाया जाता है। ट्रेनिंग में कुल यहाँ पर नौ बटालियन होते हैं स्पेशल फोर्स की। ठीक है, तो ये स्पेशल फोर्स की डिटेल में फ्रेंड्स यहाँ पर शॉर्ट में बता रहा हूँ, आगे जो न्यू न्यू टॉपिक आएगा वो हम विस्तृत में बात करेंगे, थोड़ा डिस्क्राइब करेंगे। उसके बाद आता है बाद आता है यहाँ पर Garud Commando Force. भारतीय वायुसेना की घातक कमांड टुकड़ी इस फोर्स की स्थापना फरवरी दो हज़ार छब्बीस में बनाया गया था। इनके मुख्य काम air alert and air traffic control, close detection, search and rescue, उसके बाद आतंकरोध अभियान, उसके बाद मैं बात करूँ डायरेक्शन एक्शन, उसके बाद एयर लिफ्टिंग की सुरक्षा आदि इनके ट्रेनिंग बहत्तर हफ्तों सेवेंटी टू हफ्तों के होते हैं, जो कि सभी commando से सबसे ज़्यादा लंबे होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, Garud कमांड रात में हवा में और पानी में मार करने के लिए एक्सपर्ट होते हैं। मिसाइल इस फोर्स में सत्रह सौ अस्सी Garud कमांड होते हैं। तो जितने भी ट्रेनिंग होता है बहत्तर सेवेंटी टू हफ्ते, you can imagine Garud command की फोर्स के पास होता है, उसी हिसाब से ये अपने आप को अपडेट करते हैं। उसके बाद आता है घातक, घातक Commando Force. देखिए फ्रेंड्स, घातक Commando Force के बारे में आई थिंक आपने सुने होंगे। तो मैं बता दूं, घातक Commando Force, ये Commando Force अपने नाम की तरह ही बहुत घातक होता है। इन्हें उन्नीस सौ पैंसठ की भारत पाक युद्ध में बनाए थे। घातक पलटन आमने सामने की लड़ाई के लिए दक्ष होते हैं। इनका ट्रेनिंग भी पूरे commando की तरह होते हैं। जब कोई खास मिशन होते हैं तो कुछ ही बटालियन में साथ ये चुस्त कर ताकतवर हो सकते हैं। घातक सैनिक तैनात किया जाता है। पाकिस्तान में हुई सर्जिकल स्ट्राइक पर इन लोगों के साथ टुकड़िया में हमला किया गया था। फिलहाल सात हज़ार commando घातक Commando Force में अवेलेबल है। उसके बाद आता है CRPF की Cobra commando. ये commando टीम दो हज़ार आठ में बनाई गई थी। Cobra, यदि मैं बात करूँ फ्रेंड्स, Cobra Commando Force का पूरा नाम है command battalion force regiment, C O B R A Cobra है। इनके तीन महीने की ट्रेनिंग होते हैं। फिलहाल इस फोर्स में दस हज़ार कमांड है। यदि मैं बात करूं आमतौर पर इन्हें गोरिल्ला ट्रेनिंग और नक्सल विरोधी आक्रमण के लिए एक्सपोर्ट किया जाता है। इनका ट्रेनिंग काफ़ी सारे जंगल इलाका में किया जाता है। यदि मैं बात करूं, इन्हें दुनिया की बेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स में गिना जाता है। ये राष्ट्रपति भवन और संसद समेत कई महत्वपूर्ण समय और सुरक्षा के लिए काम करते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद हम बात करेंगे न्यू अपडेट के तहत फ्रेंड्स, जो कि अपडेट रहेगा वाई टी मनोज कुमार के तहत। तो अगले टॉपिक में फ्रेंड्स हम बात करेंगे स्वैट कमांड्स के बारे में। तब तक के लिए friends keep watching YT Manoj Kumar.